देखो बच्चों, next topic है, energy density in magnetic field, अब हम energy density देखेंगे, किस के अंदर, magnetic field के अंदर, तो चीजों को समझना, उसके लिए हम एक solenoid लेते हैं, देखो, चैप्टर में हम दीरे-दीरे आगे बढ़ रहे हैं, छोटे-चोटे topic को लेते आगे बढ़ रहे हैं, छोटी-चोटी बात हर चोटी-चोटी बात, copy pen लेकर note करा करो, जब पढ़ाओं, वीडियो में कुछ बोलू, तो सबसे अच्छे बच्चे वो होते हैं, कि जो teacher जो बोल रहा है, कुछ हर बाते हैं, note करनी चाहिए, कुछ concept बोल अच्छा ऐसा तो ऐसा, जैसे पिछला concept बोला था मैंने, कि current रु जब तक आप एक बार नहीं लिख रहे हो, आपका सिर्फ एक बार लिखना मेरे सौबर बताने के बराबर माना जाता है, मैं भी जब पढ़ता हूं, तो मैं ऐसी चीज को देखता हूं, जब मैं किसी teacher के lecture को देखता हूं, जब मैं अपना पढ़ता हूं, तो उसने जो मुझ अपने बोल दी, जो समझाया नहीं खली, इसी बोल दी सिखा दिया concept था, उसको कहीं कॉपी में नोट कर लिए, किनारे अच्छा सा, बस वही concept तो जान होती है, हर चीज की है, हर टॉपी के कोई नोट कर लेना चाहिए, बच्चा वही successful है, जो ऐसा कर रहा हो, कोई बात नही लिए, मैंने एक solenide लिया, solenide की total length है L, unit number of terms है, unit length में number of terms है N, total length है L, unit length में number of terms है N, तो total number of terms कितने NL, total number of terms कितने NL, तो n equal to capital N upon L अगर मैं यहाँ से देखू total number of tens कितने NL तो small n equal to कितना N upon L मैंने switch on कर दिया जैसी मैंने switch on किया तो इसके अंदर एक magnetic field बनी होगी जो हम लोग जानते हैं कि solonide के अंदर एक magnetic field बनती है जो solonide के अंदर जो magnetic field बनती है उसका formula होता ही ये तो n upon L यहाँ पर आजाएगा कोई दुख की बात नहीं तो चाहो तो लगा सकते हो लेकिन मैं unit number of tens के लिए लिका चलता हूँ unit length में ठीक है मैं उसको बाद में convert कर लोगा total length में तो b equal to minute ni ये किसकी magnetic field है मैंने बोला ना concept बोला मैं अभी बच्चे को लिगले ना चाहिए कहीं कि अनरजी दंसीटी में पहली मैं पहली मैट्टी फिल्ड़ हम क्या लेते थे तो energy density में पहली मैट्टी फिल्ड़ लेते थे लेते हैं तो solenide के अनरगी मैं विच विच वेडिवर्ट इसक्टर अप्टिक और तो कि लिगREY, थे थैष्टूल सुलेटर आप्लिकेशन्स दिपटिक एंपरे स्वारी फीर्टाल के एंपरे स्वारी यह होगा को लोग है चलो, याद होगा, तो B equal to munit ni, this is the magnetic field inside the solenoid, खतम, यहाँ से निकाल लो, तो I equal to कितना हुआ, B upon munit n, I equal to what, B equal to munit n, I equal to B upon munit n होगे, छुड़ दो इसको, इसको, this is equation number 1, अभी एक फॉर्मूला हम लोगने पड़ा था, the self-inductance of the long solenoid is, self-inductance का formula मैंने लास्ट वीडियो में आपको सिखाया था, solenoid के लिए self-inductance का formula, L equal to munit n square a L, L equal to munit n square a L, कुछ ऐसा सिखाया था, तो वहीं से आया, L equal to munit n square a upon L, यह क्या है n square a upon L, इत्ति वासल में आ गई, यह formula आथा था किसका, self-inductance एक solenoid का, तो तुम्हें क्या मिलके देखो, तुम्हें solenoid के self-inductance की value मिल गई, solenoid के अंदर चलने वाली current मिल गई, तो solenoid के energy क्या होती है, half L I square, अभी बताया, U equal to half L I square, L यह रहा, I यह रहा, equation और इसकी इन दोनों की value उठाकर यहां पर रख दिया, तो U equal to half, half L, mu not N square A upon L, mu not N square A upon L, I square, B upon mu not N ka whole square, B upon mu not N ka whole square, got it, done, समझ गया, energy density निकालने का मतलब के है, energy density equal to total energy upon total volume, यार, energy density तुम्हें तभी निकाल पाओगे न, जब total energy निकालगे लाओगे, we are going to find out the first total energy of the solenoid, total energy in the form the magnetic field of the solenoid, then we are going to divide it by the volume, then we can get, but then we can find out the value of the energy density of the solenoid also, so energy density के तुम्हें को सबसे पहले बता करने पढ़ेगा, total energy, total energy बता करो, total volume से डिवाद गर दो, फिर बोल रऑं, total energy बता करो, total volume से डिवाद कर दो, total energy का फर्मला, half L i square L, i, बता हे, so half L i square total energy upon total volume, mu naught n square a upon l b upon mu naught n ka whole square ठीक, बड़े प्यार समझो, बड़े अच्छा से बड़े इत्मिनान से, u equal to देखो, half, half mu naught n square a l, mu naught n square a upon l अच्छा है, b square, b square mu naught square, mu naught square n square, n square 1 mu naught से 1 mu naught गया गया, जब 1 mu naught से 1 mu naught गया तो जाने दो, बचा क्या u equal to half half n square a n square a upon l upon l, b square, b square mu naught, mu naught एक बचा, अब स्माल n क्या होता है स्माल n होता है, capital n upon l तो स्माल n की वलो रगदी, capital n का square upon l square 1 l से 1 l गया, n square से n square गया, जखो क्या बचा b square upon 2 mu naught al, जखो b square b square, 2 mu naught 2 mu naught, 2 mu naught a, l, a, a, k, l बचाया al और area into length क्या होता है, volume area into length क्या होता है, volume मतलब, इस solenoid का अगर छोटा सा area है, a और इसके lens से मलटीप्ला कर दूँ, तो पूरा क्या आगया, इसका, volume तो वही लिख दिया मैंने, तो यू इकोल टो b square upon 2 mu naught into V, this is total energy of the solenoid, ये क्या आगई, total energy आगई किस से solenoid के अंदर, ये magnetic energy होती है, कौन से energy होती है, magnetic energy होती है, कौन से energy होती है, magnetic energy होती है, कौन से पूछे solenoid, solenoid किस तरीके के energy store करता है, तो तुम कहोंगे inductor या solenoid, magnetic form energy store करता है, कौन से कोई पूछे कि capacitor किस form energy store करता है, तो चिला चिला के समझाया था, एक capacitor, electric field के form energy store करता है, inductor या solenoid, magnetic field के form energy store करता है, क्यों, क्योंकि जब current इसमें से जाती है, तो इसके चारों तरफ, magnetic field store होना शुरू हो जाता है, किस के form में, magnetic field के form में, magnetic energy store होती है, आ तो यह जो energy आई किस form में आई, magic form में, energy density निकालना तो energy density equal to total energy upon total volume, total energy आचुका, कैसे निकाला, half L i square, L की value solenide वाली सिखा चुका था, I, B equal to minute n i, इन दोनों को यहां लगाया, U निकाल लिया, U आगिया, energy density होती है small u, total energy होती है capital U, और energy density represented by small u, तो energy density represented by small u, small u equal to total energy upon total volume, तो small u equal to total energy upon total volume, तो small u equal to, small u क्या यार, small u है यहां पर, magnetic energy density, मतलब energy density, equal to B square upon 2 mu naught into V upon V, total energy, total energy upon V, V से V गया, खतम, तो half B square upon mu naught, यह आगे energy density, और यह बहुत important है, यह बहुत important है, तो this is the formula of the energy density, energy density of the magnetic field, तो energy density निकालने के लिए क्या किया, बचू, energy density निकालने के लिए सबसे पहले हमने क्या किया, total energy निकालने के लिए, total energy का formula होता है, बोल पर देखो, half L I square, अब यहार, कुछ भी लाने से पहले, I पता होना चाहिए था, B equal to mu naught N I से, I निकाल लिया, B upon mu naught N, फिर L पता होना चाहिए था, L equal to क्या होता है, mu naught N square A upon L, यह inductor के value होती है, Solanate के लिए, L आगे, I आगे, काट अब B T मचाई, half L I square में रखके, U आगया, U आगया, तो V से divide कर देखो, small U आगया, और small U क्या होता है, energy density होती है, killer होगी बात, पक्का energy density U upon V होता है, U का मतलब total energy upon total volume, total energy, half L I square होता है, L लाओ, I लाओ, value रखो, U आएगा, U आगे, V से divide कर दोगे, small U आगया, small U का नाम energy density है, क्या मैं 10 बार और बोलू, तो मैं एक बार लिख लेना, देखो, समझ में आ जाएगा, उके, इसको आप note करो.